हाई डियर फ्रेंड असलाम अलेकुम हाव आर यू आई होप यू फिट आई होप यू फाइन तो आज हम क्या पढ़ने जा रहे हैं वी टोड़े वी आर गूइंग तो लेंड सिमाइल एंड अप्लाइट ट्रिक्स क्या करेंगे हम इन इक्वेशन्स को विथिन थ्री सेकंड् करेंगे इन की रूट्स को विथिन सेकंड्स फाइंड करेंगे नों कंप्लीटिंग इस्क्रार मेथड मेथड नौ क्वाडियर फार्मुला नों विथिन सेक्राइब नहीं क्या कर देंगे इन हीक्वेशन्स की रूट्स को फाइंड करेंगे तो क्या प्रोसेस है let's come before to go the to understand इस टॉपिक फर्स्ट कीप यूर जोश आए बाई हिटिंग दी लाइक बटन कीप माई जोश बाई हिटिंग दी सब्सक्राइब बटन लेट्स कम मूव यर कंसेंट्रेशन है दियर प्रेंड तो इनकी रूट्स हम कैसे फाइंड करेंगे विछ नसेंग कि इस फॉर कॉम्पी की –1 होगी एंड second one will be second one will be four upon seven ओक दीर फ्रेंड्स तो इसकी रूट्स क्या होंगी इसकी simply होंगी one root विल बी zero and second one will be twenty five तो हमने क्या कर दी विथिन three seconds maximum minimum two seconds हमने क्या कर दी इनकी प्रोफॉट स्पार्ट को तो समाल जस्ट माइं ट्रिक वह क्या है जब झाले ट्र हे क्या रिए में स्क्र jis move your concentration here to kill the concept तो जो ट्रिक्स हैं basically हमने ये roots within 3 seconds कैसे find कि हैं तो tricks क्या है कि first जो condition ने अगर equation पर ये condition satisfies हो जाती है if sum of coefficients of quadratic equation if sum of coefficients will be equal to zero अगर किसी भी quadratic equation का आप sum ले और वो zero का equal आ जाए तो उसकी roots क्या बनेंगी एक one बनेगी and second one c upon a तो ये quadratic equation अगर इसका हम sum ले suppose कर ले यहाँ पर अगर हम इसको sum ले ले इसके coefficients का sum ले ले two two plus minus five okay plus three is equal to zero तो ये क्या हो जाएगा two minus five plus three is equal to zero then three and two को add करेंगे तो ये कितना हो जाएगा five minus five is equal to zero तो ये क्या हो गया zero के equal आ गया तो ये condition satisfy हो जाएगी ये condition ये जो condition है satisfy हो जाएगी कि एक root क्या बनेगी one बनेगी and second root क्या बनेगी c upon a मतलब c upon a ये हमार पास क्या है c a ये हमार पास है a तो c upon a जब करेंगे तो ये कितना बनेगा three upon two okay dear friend ये क्या बनेगा three upon two तो यह है condition, अगर कोई भी quadratic equation आ जाए और उसका आप a plus b plus c उसके coefficients को अगर सम ले अगर वो 0 के equal आ जाएगा, तो यह condition आप उस पे apply करके उस equation के roots को क्या कर देना, click कर देना तो second जो हमारे पास है, second हमारे पास है, अगर उस equation के coefficients का a minus b plus c is equal to 0 आ गया then roots will be minus 1 and second root will be minus c upon a, तो यह क्या है, यहाँ पर अगर हम इनका a minus b plus c करें, ठीक है a minus b plus c करें, according to that condition, a minus b, a हमारे पास कितना है, 7 है, ठीक है, minus 11, ठीक है, plus 4, plus 4 is equal to 0 तो 7 और 4 को add करेंगे, 11, minus 11 is equal to 0, 0 is equal to 0, तो यह क्या हो गई, 0, 0 के equal हो गई अगर कोई भी equation हो, अगर उसका आप a minus b plus c, यह condition उसके apply करें, अगर वो 0 के equal आ गई, अगर उसके coefficients का difference and sum 0 के equal आ गया then root will be minus 1, एक root minus 1 बनेगी, and second root कौन सी बनेगी, minus c upon a, तो यहाँ पर अगर minus c upon a करेंगे तो हमारे पास यह c है, यह हमारे पास c है, यह हमारे पास a है, तो यह कितना बनेगा, minus 4 upon 7 minus 4 upon 7, sorry, यहाँ पर मैंने minus नहीं दिया, और यह हमारे पास minus 1, तो यह roots बनेगी, तो यह है आपके पास condition, यह condition है और यह apply कर देना, उस पर trick, just smile and trick, तो इसकी trick क्या है, अगर कोई equation हो, और उसका जो b part है, c part है, last वाला part, देखो, three parts होते है, x square plus bx plus c, यह हमारे पास होता है, last term, ठीके, अगर उसका last term 0 हो जाए, देखें, यहाँ पर 2x square minus 50x, यहाँ पर 0 नहीं है, तो समझ ले, यहाँ पर c part है, जो वो अगर 0 हो जाए, तो एक root हमेशा 0 रहेगी, क्या रहेगी, एक root हमेशा 0 रहेगी, तो अगर एसी quadratic equation आ जाए, 2x square minus 50x is equal to 0, मतलब उसमें c part नहीं है, c part 0 है, तो एक root हमेशा के लिए 0 रहेगी, यह अपने mind में रख लेना, और दूसरी root क्या बनेगी, दूसरी root बनेगी, minus b upon a, minus b upon a, तो यहाँ पर minus b upon a, कितना बनेगा, minus 50 upon, minus, sorry, यहाँ पर minus and minus 50 upon 2, sorry, मैं और किलियर कर देता हूँ आपके लिए, आप confuse ना हो जाए, okay, क्या करेंगे, minus b upon a, क्या है, minus b upon a, तो यहाँ पर minus, according to that trick, and हमार पास कितना है, यहाँ पर minus b हमारे कितना है, b हमा हमारे पास एक ना है, two है, तो यह minus minus cancel हो जाएगा, two को 50 से multiply करेंगे, 25, तो यह हमारे पास two divide करेंगे, 25 हो जाएगा, ठीक है, तो यह हमारे पास दूसरी root क्या बनेगी, 25, मतलब minus b upon है, तो यह है tricks, okay, dear friend, तो हमने क्या किया, simply minus b upon a कर दिया, minus b upon a कर दिया, तो अगर एसी equations, आप अगर equations को देखें, अगर यह सी conditions उस पे satisfy हो जाती है, तो यह trick, smile करके, यह trick क्या कर दें, apply कर दें, तो full concept देखना चाहते हैं, verify करना चाहते हैं, इन equations को, क्या मैं, इन equations को मैं verify कर देता हूँ, ताकि आपकी confusion दूर हो जाए, अगर इस video का आप second part देखना चाहते है, if you want to see second part of that video, उसमें भी बेश्मार tricks होंगी, तो उपर दिये हुए मेरी channel की link के click करें, and subscribe करें, like करें, और अपने friends को share कर दें, इनशाला बहुत ही soon, बहुत ही जल्दी, दूसरा part इस video का आजाएगा, ठीक है dear friends, तो let's to see the full concept, full process of these equations, let's kill by full concept, तो यह है full concept पड़ा, इन जो हमने मैंने tricks आपको बताई, अगर आप verify करना चाहते हैं, कि उसमें कोई doubt नहीं है, तो मैंने in equations को क्या कर दिया है, पूरे के पूरे process से भी solve कर दिया, हमने quadratic formula in equations पे लगाया, इस equation पे quadratic formula लगाया, पहले हमने trick की मदद से, यह three second में हमने क्या कर दी, roots find कर दी, फिर हमने quadratic formula की से इसको solve किया, तब भी हमारे पास equation से माई, एक one आया, ठीके और दूसरी हमारे पास three by two, तो मतलब यह जो हमने trick में ने दी, वो verify हो गई और वो 100% right है, ठीके, तो आप यह खुद देख लेना process, second में हमने इस पे भी quadratic formula लगाया, तो हमारे पास same ही roots आई, जो हमने three second में find क minus one, minus four upon seven, यह यहाँ पर minus one, minus four upon seven, हमने quadratic formula के तहत इसको solve किया, तब दी, हमारी जो roots आई, वो same हाई, मतलब हमारे trick, यह भी trick 100% right है, तो जो हमारी third trick थी, की minus b upon a, उस से हमने इसको क्या कर दिया, factorization कर दी, ठीक है, two x square minus 50 is equal to zero, two x commonly है, x minus 25, then two x is equal to zero, x is equal to zero upon two x is equal to zero, देखें, एक root क्या आगई, zero आगई, और दूसरी root क्या आगई, minus b upon a, मतलब 25 आगई, यहाँ पर minus b upon a लेंगे, minus b upon a, मतलब, minus b हमारे पास कितना है, minus 50, okay, and upon a, हमारे पास two है, ठीक है, minus minus से cancel, 50 upon two, two, 50 is equal to 25, जब 50 को two से डिवाइड करेंगे, तो यह भी trick हमारे क्या होगे, verify होगे, अगर दूसरा पार देखना चाहते हैं, इस video lecture का, इस tricky video lecture का, अगर दूसरा पार देखना चाहते हैं, तो उपर दिये हुए मेरी channel के link पे click करें, मेरी channel को subscribe करें, और bell icon पे click कर दें, ताकि notification आप की, पार two की notification आप तक, बहाँसानी पहुंच जाए, okay, dear friends, तो हमें दीजिये if you want to join my whatsapp group related to mathematics tricks and shortcuts and concept then inbox me okay inbox me your whatsapp number okay dear friends मुझे दीजिए इजादत अलाहाफिज इंशाला हम जल्द ही मिलेंगे बाइबाइ मिलेंगे डिया रटिए इंशावं से दो, कर दो डिया है